Bharat welcomes you. Prime Minister Narendra Modi has welcomed leaders arriving for G20 summit. हमने कुछ हिस्टोरिकल डिसीजंस लिए। 9 सितंबर 2023 को कुछ बहुत बड़े बड़े फैसले लिए गए, लेकिन उन बड़े फैसलों में से आज हम डिस्कस करेंगे एक ऐतिहासिक फैसला जो चाइना की बोलती बंद कर देगा, जो चाइना के इनिशिएटिव्स को काउंटर कर सकेगा। जय हिंद फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं अड्डा 24/7 IAS। Siddharth भैया की इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। G20 एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है। वर्ल्ड लीडर्स आज नई दिल्ली में प्रेजेंट हैं और 9 सितंबर को एक हिस्टोरिकल डे मनाया जाता है। बहुत सारे डिसीजंस हुए, बहुत सारी बातें हुई, लेकिन ये जो वीडियो हम टॉपिक कवर करने वाले हैं, this is going to be very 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 crucial, क्योंकि ये न सिर्फ चाइना के इन्फ्लुएंस को, चाइना के इन्फ्लुएंस मतलब जो भी मिडिल ईस्ट हैं, जो अदर कंट्रीज हैं और अदर एरियाज हैं, उनके इन्फ्लुएंस को काउंटर करेगा, बल्कि ये जियोपॉलिटिक्स में एक नया भूचाल ले आएगा। ऑलरेडी ये जो इनिशिएटिव है ये बहुत टाइम से सोचा जा रहा था, लेकिन इसको एग्जीक्यूट किया गया है G20 में। जी हां, हम बात कर रहे हैं India Middle East and Europe corridor के बारे में। चलिए आइए देखते हैं। तो उससे पहले मैं आप सभी से ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि मुझे पता है सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में आप सभी को गाइडेंस की जरूरत है, मेंटरशिप की जरूरत है, है ना। हम और अंकित सर एक ऐसा सेशन लेकर आ रहे हैं जो कि पर्सनल मेंटरशिप से ही होगा, यानी कि ये one of the biggest seminar है। मंडे को शाम 6 बजे कमेंट सेक्शन में गूगल फॉर्म है, उसको जरूर फिल करिएगा। अगर आप कॉलेज से हैं, स्कूल से हैं, या फिर आप वर्किंग प्रोफेशनल हैं, या फिर आप मैरिड भी हैं, तो आ जाइएगा। कमेंट सेक्शन में जो गूगल फॉर्म है उसको फिल करिए आज ही और रजिस्टर करिए अपनी डिटेल्स। छह तारीख छह बजे मंडे को, 11 तारीख को हम लोग मेंटरशिप सेशन लेकर आ रहे हैं, बिल्कुल लाइव यूट्यूब के माध्यम से, जूम के माध्यम से, जहां पर आप भी बोल सकेंगे, आप भी शेयर कर सकेंगे और सवाल आपके रहेंगे, जवाब हमारे रहेंगे। सो, भूलिएगा मत। आइए हम अपने टॉपिक पर वापस चलते हैं। सो, ये देखिए, G20 का चीन पर बड़ा हमला, बना डाला India Middle East Europe corridor. आखिर क्या है ये big deal? President Joe Biden ने कहा this is really big, this is really really big deal. बहुत लोगों ने इसको हिस्टोरिक डिसीजन कहा है, बहुत लोगों ने इसको गेम चेंजर कहा है। आखिर है क्या, आइए डिटेल में इसके बारे में जानते हैं। ये इतना इंपॉर्टेंट, इतना रेलेवेंट क्यों होता है? हर तरफ न्यूज मीडिया में चर्चा है। Transport project link India to Middle East Europe unveiled. आखिर है क्या ऐसा मिडिल ईस्ट यूरोप? हमारे सिविल सर्विसेज एग्जाम्स के लिए भी बड़ा रेलेवेंट है, क्योंकि आ, ये जो चाइना का Belt and Road Initiative है, पहले वन Belt वन रोड हुआ करता था, अब हो गया है BRI, उसको काउंटर करने के लिए इस कॉरिडोर को बनाया गया है। अब है क्या ये कॉरिडोर, आइए डिटेल में जानते हैं। तो G20 summit, आप इसकी, इसका जो प्रपोजल था वो कहां से आया है, ये बहुत जानना जरूरी है। इसका प्रपोजल जी सेवन इकोनॉमी से आया है। आप यकीन नहीं करेंगे, जी सेवन, यस, जी सेवन वो इकोनॉमी जो कि वर्ल्ड की सबसे रिचेस्ट इकोनॉमीज हैं, और वहां से प्रपोजल होते हुए आया है। भाई G20 में हम ये बात रखेंगे कि कैसा transport प्रोजेक्ट कॉरिडोर बनाएंगे जो कि India को मिडिल ईस्ट से कनेक्ट करेगा और मिडिल ईस्ट को Europe से कनेक्ट करेगा। और क्यों है? क्योंकि it's seen as a challenge to China's economic clout. अब इसके बारे में थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं कौन कौन सी कंट्रीज इसमें इन्वॉल्व होती हैं, ठीक है। तो the corridor which would be include Bharat होगा, सऊदी Arabia होगा, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स होगा, जॉर्डन होगा और इजराइल, यूरोपियन यूनियन। ये लोग एक साथ मिलकर इस कॉरिडोर को बनने के लिए अंजाम देंगे और ट्रेड यानी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट बहुत तेजी से होगा। Energy resources and improve digital connectivity, energy resources and improve digital connectivity. अगर हम बात करें सिक्स जी की, अगर हम बात करें सैटेलाइट connectivity की, तो ये सारी चीजें इसमें साझा की जाएंगी। ये आप देख सकते हैं partnership for global infrastructure and investment, ये बेसिकली जी सेवन का एक इनिशिएटिव है। इस इनिशिएटिव के थ्रू जी सेवन कंट्रीज जो है वो डेवलप्ड कंट्रीज को, डेवलपिंग कंट्रीज को सॉरी, जो प्रमोट करती हैं, इन्वेस्टमेंट करती हैं उन पे। तो यहां से ये मामला आया है। यानी कि आप ये समझिए जी सेवन कंट्रीज प्लस ये जो कंट्रीज इसमें बात की गई हैं वो लोग इन्वॉल्व हैं इसमें ऑलरेडी। जी सेवन कंट्रीज क्या करेंगी, वो फंड करेंगी इस पूरे के पूरे प्रोजेक्ट को as a channelising partner, investment partner रहेंगी, और ये कंट्रीज जो है वो आपस में कम्युनिकेशन करेंगी। Alright, India Middle East Europe economic corridor, ये सारे लोग वहां पर बैठे हैं, ठीक है। अल जजीरा के न्यूज मीडिया पर्सन ने इसको गेम चेंजर कहा है, क्योंकि ये बेसिकली एक आ, जो ईस्ट वर्सेस वेस्ट वाला जो मसला होता है ना, उसको टैकल करने के लिए बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है। अब यहां पे क्या दिया है कि इस challenge to economic ambition the region. China का एक इकोनॉमिक एम्बिशन है, चाइना ने Belt and Road Initiative को ले आया है और उस प्रोसेस में ये एक काउंटर इनिशिएटिव है। देखिए, अब Belt and Road चाइना ने कब शुरू किया था? 2013 में चाइना ने, शी जिनपिंग ने अनाउंस किया था, which is design to connect Asia, Africa and Europe. पूरा एशिया, आगे हम दिखा देते हैं इस मैप में, ये पूरा एशिया है, ये पूरा अफ्रीका है इस साइड में नायरोबी वाला, और ये यूरोप है। अगर मैं आपको बताऊं, ये Belt and Road Initiative है और इस साइड है हमारा नया कॉरिडोर। अभी ये बेसिकली सैंपल इमेज के तौर पे आया है, लेकिन बस आपको बताने के लिए यहां पर मैंने इस इमेज को लगा रखा है। ये देखिए, Belt and Road Initiative जो चाइना का था, वो हमारा रेड वाला जो है वो रोड transport है, ओके, ये वाया रोड जाएगा जियान, उसके बाद फिर ये पाकिस्तान होते हुए, इस्तांबुल होते हुए और फिर रॉटरडैम, यूरोप में घुस जाएगा। और ये जो है ब्लू वाली आप लाइन देख रहे हैं, maritime silk road initiative, this would be via what, via sea route. तो ये ऐसे ऐसे पूरा बेसिकली यूरोप, अफ्रीका और पूरे एशिया को कनेक्ट करता है Belt and Road Initiative. और इसमें बहुत ऑलरेडी, अ, काम चल रहा है, बहुत ज्यादा एग्जीक्यूट हो चुका है। पाकिस्तान तो भाई हाथ जोड़ पैर के रख चुका है कि वो तो समर्पित हैं इनको सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। So what is the project? अब ये जो प्रोजेक्ट आप देख रहे हैं इस स्क्रीन पे, ये भारत है, मुंबई, ये हमारा पूरा मिडिल ईस्ट का पार्ट है। धीरे धीरे फिर ये आगे पहुंचेगा और ये यूरोप तक कनेक्ट करेगा। ये एक सैंपल इमेज है, कुछ दिनों में आ जाएगी आपके पास डिटेल्ड इमेजेस, क्योंकि अभी फंड्स का और अभी प्रॉपर प्लानिंग की आ, आ, करना बाकी है कि कितने फंड्स लगेंगे, कहां कहां क्या क्या, बहुत डिटेल, क्योंकि अभी अनाउंसमेंट हुई है और ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है, ठीक है। अब है क्या, मैंने जैसे आपको बताया ये रेल और शिपिंग कॉरिडोर जो है वो हमारे पार्टनरशिप फॉर ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि पीजीआईआई का एक, और पीजीआईआई क्या है, ये कोलैबोरेटिव एफर्ट है जी सेवन नेशंस का, ताकि वो फंड करते हैं pro infrastructure project in developing nations, ठीक है। और बेसिकली जी सेवन का उद्देश्य क्या है, ताकि चाइना के इन्फ्लुएंस को काउंटर किया जाए। चाइना जो आ, आ, एक तरीके से कंट्रीज को इन्फ्लुएंस कर रहा है इकोनॉमी के थ्रू, उसको काउंटर किया जाए, इसलिए इस इनिशिएटिव को लाया गया है। और डिटेल में इसके बारे में जानते हैं। उन्होंने ये कहा है ये इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करेगा इकोनॉमिक ग्रोथ। अगर इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा किसी भी कंट्री का तो इकोनॉमी अच्छी होगी, लोग इन्वेस्ट करेंगे आके, जॉब होगी, एम्प्लॉयमेंट होगा, और फिर उसके बाद लोग टैक्सेस पे करेंगे, तो कंट्रीज अच्छी बनेगी। Help bring countries in Middle East, लोग यहां से मिडिल ईस्ट में जा सकेंगे, इजीली transport हो सकेगा क्योंकि रोड रेलवे ट्रैक्स बन रहे हैं, रोड बन रही है, ठीक है। और source to challenge conflict crisis that has been recent history, मतलब कि सिर्फ हम एक नेशन के भरोसे नहीं रहेंगे, एक नेशन या फिर एक हिस्सा उसके डिपेंड नहीं रहेंगे। भारत और मिडिल ईस्ट को अब एक दूसरे से कनेक्ट करके अब यूरोप को कनेक्ट किया जा रहा है। बाइडन साहब का ये एक तरीके से बहुत बड़ा पुश था, अमेरिका का बहुत बड़ा रोल है इस इनिशिएटिव को लॉन्च करने में, और बाइडन साहब ने खुद बड़े ही खुश होकर उल्लास में कहा this is really really big deal bro, मतलब push on global infrastructure by pitching Washington as an alternative partner investor. तो वॉशिंगटन डीसी यानी कि यूएसए और कनाडा यहां पर एक ऑल्टरनेटिव और इन्वेस्टमेंट पार्टनर है, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया वो जी सेवन इकोनॉमीज हैं उसमें, ठीक है। और ये जो इनिशिएटिव है ये आपको एंडलेस अपॉर्चुनिटी देगा for clean energy, clean electricity and laying cable to connect communities. अब आइए डिटेल में देखते हैं। ये कॉरिडोर जो है इसमें इंक्लूड होगा rail link as well as electricity cable, hydrogen pipeline and high speed data cable. इस पूरे के पूरे प्रोजेक्ट को, इस डॉक्यूमेंट को बोला जाएगा a green and digital bridge across continent and civilization. एक ऐसा डॉक्यूमेंट तैयार किया जा रहा है जिसका ये प्रोजेक्ट का नाम a green and digital bridge across continent and civilization नाम रखा गया है। बता आपको दें कि अभी फिलहाल जो India से जो रूट जा रहा है मिडिल ईस्ट के लिए, वो कहीं ना कहीं जो हमारा पोर्ट है बीच में, अफगानिस्तान वाला जो पोर्ट है वहां से होते हुए जा रहा है। लेकिन ये जो कॉरिडोर है इससे India-Middle East के बीच में जो ट्रेड है वो बूस्ट हो जाएगा और ट्रेड में जो टाइम लग रहा है ना वो 40% और फास्टर हो जाएगा। तो जो चीज दो दिन बाद पहुंच रही वो आज पहुंच जाए, काम और तेजी से पहुंचेगा, ठीक है। और ये किसने बताया है? ये बताया गया है भाई उर्सला वॉन डेर, जो कि यूरोपियन यूनियन की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव थी, ठीक है। उनका ये भी कहना था ये प्रोजेक्ट जो है it will connect countries by railways, connection connecting them with India by ports, help करेंगी फ्लो ऑफ एनर्जी, ट्रेड और गल्फ ऑफ Europe से, ठीक है। सो ये एक बहुत really really it's great initiative. इससे पहले ये शायद नहीं सोचा गया था, लेकिन अब जो भारत को मिडिल ईस्ट को Europe को कनेक्ट किया जा रहा है। अब आपका क्या मानना है, आप बताइए कि क्या ये रियली चाइना के Belt and Road Initiative को टैकल कर रहा है? क्या इससे रियली भारत को फायदा होगा, भारत की इकोनॉमी को डेवलप कर, क्या इससे जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट है भारत का वो ज्यादा बढ़ेगा? और सबसे बड़ा सवाल, क्या United States of America successful रहेगा इस प्लान को लॉन्च करने में? क्योंकि उद्देश्य था कि चाइना को काउंटर कर सकें, उसके इकोनॉमिक एक्टिविटीज को काउंटर कर सकें। ये कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। और आप हमेशा से चाहते थे एक ऐसा कोर्स आए जहां पे प्रीलिम्स, मेन, सीसैट, दो साल की वैलिडिटी, प्रिंटेड बुक्स आपको मिले, तो ये वही बैच है जहां पर आप इंग्लिश माध्यम बाइलिंगुअल बैच के लिए रॉ 4.0 है और परिणाम हिंदी माध्यम और Raisana Hills for English medium. आप प्लीज इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं और ये नंबर स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं और आप बोल सकते हैं कि सिद्धार्थ भैया से, सिद्धार्थ सर से मुझे बात करनी है, मजा आता है, मतलब जान पढ़ाने में मजा आता है, इंफॉर्मेशन अच्छी लगती है, मुझे एनरोल करना उनके कोर्स में, बताइए। जय हिंद नाम का कोड आप यूज करेंगे तो इससे भी कम में आपको एनरोलमेंट मिल जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। G20 और अन्य न्यूज से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। जय हिंद दोस्तों।